And then strangely there was light. I was coming out of the awful yellow water. At least my eyes were, my nose were, was almost out too. यहाँ पर राइटर बता रहे हैं कि तभी उन्हें अजीब सा फील हुआ, एकदम से लाइट दिखने लगी और ऐसा लगा जैसे कि वो ऑफुल ऑफुल यानी कि जो वाटर को वो जो डिसलाइक कर रहे थे, उन्हें पानी बिल्कुल पसंद नहीं था क्योंकि उसमें वो डूब रहे थे, इसलिए इस गंदे से येलो वाटर से वो बाहर आ रहे थे। At least my eyes were, कम से कम उनकी आइज़ जो हैं वो वाटर से बाहर थी। My nose was almost out too, और मेरी नोज़ भी लगभग बाहर ही थी वाटर के। Then I started down a third time, लेकिन तभी फिर से तीसरी बार वो फिर से डूबना स्टार्ट हो गए, मतलब वाटर में अंदर जाना स्टार्ट हो गए। I sucked for air and got water. I sucked for air means उन्होंने एयर लेने की कोशिश की, उन्होंने सांस लेने की कोशिश की, लेकिन उन्हें क्या मिला? उन्हें वाटर ही मिला। The yellowish light was going out. अब क्या हुआ, जो येलोइश लाइट जो उन्हें दिख रही थी, जैसे वो पानी के बाहर आ रहे थे, उन्हें एकदम से लाइट दिख रही थी, अब वो लाइट धीरे धीरे अब वो जा रही थी क्योंकि वो पानी में फिर से अंदर जाना स्टार्ट हो गए थे। देन ऑल एफर्ट सीज्ड. अब ऐसा लग रहा था जैसे कि उनके जितने भी वो एफर्ट्स कर रहे थे वो अब बंद हो गए हैं, स्टॉप हो गए हैं। आई रिलैक्स्ड, एकदम से वो रिलैक्स्ड फील होने लगे। Even my legs felt limp, यानी कि वो अपनी लेग्स को ऐसा फील कर रहे थे जैसे कि वो लिविंग लेस हो गई हैं, मतलब उसमें जान ही नहीं है उनके पैरों में। And a blackness swept over my brain, और एकदम से उनके ब्रेन पर एकदम से ब्लैकनेस छा गई हो, एकदम से काली परछाई छा गई हो, उन्हें कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा हो। It wiped out fear, it wiped out terror, मतलब ऐसा राइटर बता रहे हैं कि जो ब्लैकनेस थी उस ब्लैकनेस से ऐसा लग रहा था ऐसा उनके फियर को दूर भगा दिया हो, उनके टेरर को, जो उन्हें टेरर लग रहा था, डर लग रहा था, उसने ब्लैकनेस ने उनके टेरर को भी दूर भगा दिया हो। There was no more panic, अब उन्हें बिल्कुल भी घबराहट नहीं हो रही थी, बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा था। It was quiet and peaceful, एकदम से सब कुछ क्वाइट लग रहा था, शांत लग रहा था, पीसफुल, चारों तरफ शांति थी। Nothing to be afraid of, कुछ भी ऐसा नहीं लग रहा था जिससे कि उन्हें डर लगे। This is nice to be drowsy, to go to sleep, no need to jump, too tired to jump. It's nice to be carried gently, to float along in space, tender arms around me, tender arms like mothers. Now I must go to sleep. अब ये एकदम से कंट्रास्ट रिएक्शन कैसे हो गया राइटर का, क्योंकि कहाँ तो वो इतना एफर्ट्स कर रहे थे पानी से बाहर ऊपर आने की और कोशिश कर रहे थे कि अब इस तरह से वो हिट करेंगे वाटर को, इस तरह से जंप करेंगे, लेकिन अब उन्होंने सारे एफर्ट्स रोक दिए और अब वो रिलैक्स फील कर रहे हैं। तो ऐसा क्यों हुआ? क्यों? क्योंकि एकदम से उनके अंदर उन्हें ड्राउजीनेस फील होने लगा, एकदम से उन्हें फेंट होने लगे, बेहोश से होने लगे।
और इस वजह से वो कह रहे हैं कि अब बिल्कुल भी उन्हें डर नहीं लग रहा था क्योंकि वो बेहोश होते जा रहे थे। किसी भी चीज़ से उन्हें डरने की अब ज़रूरत नहीं थी, सब कुछ अच्छा लग रहा था और ऐसा लग रहा था जैसे कि वो सो रहे हैं, सोने जा रहे हैं। अब उन्हें बिल्कुल भी जंप करने की ज़रूरत नहीं थी। टू टायर्ड टू जंप, मतलब वो इतना थक चुके थे कि अब वो जंप करने की उनमें बिल्कुल भी कैपेसिटी नहीं थी। It's nice to be carried gently, और उन्हें उन्हें ऐसा बहुत अच्छा लग रहा था जैसे कि वो जेंटली धीरे धीरे वो पानी के अंदर जा रहे हैं क्योंकि उनमें उनके ऊपर एकदम से बेहोशी छा रही थी। To float along in space, और ऐसा लग रहा था जैसे वो स्पेस में फ्लोटिंग कर रहे हैं, स्पेस में जा रहे हैं, अंतरिक्ष में जा रहे हैं। टेंडर आर्म्स अराउंड मी, फिर उन्होंने अचानक से फील हुआ कि किसी की कोमल बाहें उनकी चारों तरफ लिपटी हुई हैं। टेंडर आर्म्स लाइक मदर, जैसे कि माँ की बाहें होती हैं, कोमल बाहें, वैसी उन्होंने अपनी माँ की बाहें जैसे फील की उन्होंने कि किसी की कोमल बाहें उनकी चारों तरफ लिपटी हुई हैं। Now I must go to sleep, और ऐसा लग रहा था कि अब वो माँ की बाहों में अब वो सो जाएँगे। I cross to oblivion and the curtain of life fell. I cross to oblivion यानी कि एकदम से ऐसा लग रहा था सब भूल रहे हैं, मतलब जो उनकी मेमोरी थी वो बिल्कुल वीक हो गई थी और बेहोशी छा रही थी। इस वजह से ऐसा लग रहा था जैसे कि जो लाइफ का जो पर्दा है वो गिर गया है, मीन्स अब वो मौत की तरफ जा रहे हैं। The next I remember I was lying on my stomach beside the pool vomiting. अब नेक्स्ट जो उन्हें याद थी वो इस बात की थी कि वो पूल पर साइड से लेटे हुए हैं, पेट के बल लेटे हुए हैं और वॉमिट कर रहे हैं। The chap that threw me in was saying, और जो उन्हें याद थी कि किस, जो चैप जिसने उन्हें, जो ब्रूज़र था, जो जिसने उन्हें पुश किया था स्विमिंग पूल में, धक्का दिया था, वो कह रहा है, क्या कह रहा है कि but I was only fooling, मैं कि मैं तो केवल फूल बना रहा था, मैं तो केवल मजाक कर रहा था। समवन सेड, तभी किसी की आवाज़ आई, द किड नियरली डाइड, ये बच्चा तो मरने वाला था। बी ऑल राइट नाउ, चलो ठीक है अब, let's carry him to the locker room, अब इसे लॉकर रूम लेके चलते हैं। सेवरल आवर्स लेटर, कई घंटों बाद, आई वॉक्ड होम, मैं अपने घर गया। I was weak and trembling, अब यहाँ पर राइटर बता रहे हैं कि बहुत ज़्यादा वीक फील कर रहे थे, एकदम से कांप रहे थे। I shook and cried when I lay on my bed, और वो बताते हैं कि जब वो बेड पर सोने के लिए जाते थे तो एकदम से वो रोते थे बुरी तरह से। I couldn't eat that night, उस रात वो उन्होंने कुछ भी नहीं खाया। For days a haunting fear was in my heart, और कई दिनों तक जो डर था, जो उनको डरा रहा था, वो उनके दिल में कई दिनों तक रहा। The slightest exertion upset me, exertion यानी कि फिजिकल वर्क, तो हल्का सा भी अगर कोई वो फिजिकल वर्क कर लेते थे, कोई काम करते थे, तो एकदम से वो अपसेट हो जाते थे। Making me wobbly in the knees and sick to my stomach, और जब वो खड़े होते थे तो उन्हें अपनी नीज में वॉबली फील, वॉबली यानी वीकनेस फील होती थी और ऐसा लगता था जैसे स्टमक में उन्हें सिकनेस फील हो रही हो।
I never went back to the pool. अब वो बता रहे हैं कि वो फिर वापस कभी भी पूल के पास नहीं गए। I feared water, उन्हें पानी से डर लगने लगा। I avoided it whenever I could, और जब भी वो कभी पानी की तरफ जाते थे या कभी भी उन्हें जाना पड़ता था तो वो उसको अवॉइड करते थे वाटर को। I few years later when I came to know the waters of Cascades, कई सालों बाद जब उन्हें ये मालूम हुआ कि उनके पास, उनके घर के पास या जहाँ वो रहते हैं वहाँ पर जो है या थोड़ी दूर कास्केट्स का वाटरफॉल है, मतलब यहाँ पर जो बात हो रही कास्केट्स यानी कि वाटरफॉल की, झरने की, तो उन्हें मालूम हुआ कि वहाँ पर एक झरना है जिसका नेम है Cascades. I wanted to get into them, तो ये उनकी इच्छा हुई कि वो उसमें जाएं। And whenever I did, whether I was wading the Titan or bumping river or bathing in warm lake of the Goat Rocks, the terror that had seized me in the pool would come back. अब वो यहाँ बता रहे हैं कि जिस तरह से उनकी इच्छा होती थी कि कभी वो टाइटन में जाएं वेडिंग करने के लिए, कभी वो टाइटन और बम्पिंग रिवर, ये रिवर के नेम है यहाँ पर टाइटन और बम्पिंग, उसमें वो वेडिंग करने के लिए जाएं, या फिर वॉर्म लेक में जो कि गॉट रॉक्स जगह पर लोकेटेड है वहाँ पर वो वेदिंग करने के लिए जाएं। तो क्या होता था, जब भी उनकी ऐसी इच्छा होती थी तो the terror that had seized me in the pool, यानी जो स्विमिंग पूल में जो उन्हें एकदम से डर ने जकड़ रखा था वो डर उनका वापस आ जाता था, यानी उन्हें फिर से डर लगने लगता था। It would take possession of me completely, इस डर ने उनको बुरी तरह से, पूरी तरह से जकड़ रखा था। My legs would become paralysed, और जब भी कभी वो ऐसा सोचते थे कि कास्केट्स में वो स्विमिंग करने के लिए जाएं या टाइटन या बम्पिंग रिवर में जाएं स्विमिंग करने के लिए, तो उनकी जो लेग्स थी वो कैसी हो जाती थी, पैरालाइज्ड हो जाती थी, unable to move. I see horror would grab my heart, और एकदम से जो एकदम जो डर था वो डर उन्हें, उसने डर ने उनको बुरी तरह से जकड़ रखा था। उस वजह से उनकी जो लेग्स थी वो एकदम से पैरालाइज्ड हो जाती थी, अनेबल टू मूव हो जाती थी। This handicap stayed with me as the years rolled by, और ये जो हैंडीकैप, हैंडीकैप वाली जो पोजीशन रही कि भाई उनकी लेग्स पैरालाइज्ड हो जाती हैं, अनेबल टू मूव हो जाती हैं, उनका माइंड काम नहीं करता कि भाई कैसे स्विमिंग करने को डर लगता था उन्हें बुरी तरह से, तो ये डर कई सालों तक रहा। In canoes on Maine lakes, Maine lakes fishing for landlocked salmon. यहाँ पर राइटर बताते हैं कि ये जो कैनोज, कैनोज यानी कि जो स्मॉल बोट होती हैं, कि स्मॉल बोट में वो मेन लेक्स में फिशिंग करने के लिए जाना चाहते थे, लैंडलॉक्ड सलमन।
Wentworth in New Hampshire dived off a dock at Triggs Island and swam two miles across the lake to Stamp Act. Sorry, यहाँ पर ये लाइन मिस हो गई। In canoes or Maine lakes fishing for landlocked salmon, यानी कि स्मॉल बोट में बैठकर वो मेन लेक्स में फिशिंग करने के लिए जाना चाहते थे। Bass fishing in New Hampshire, New Hampshire में वो बास फिश होती है उसकी फिशिंग करने के लिए। Trout fishing on the Deschutes and Metolo Metolius in Oregon, और वो जो डेश्यूट्स जगह थी, जो लेक थी, उसमें वो ट्राउट फिशिंग के लिए जाना चाहते थे और ऑर्गन में वो मेटोलियस फिशिंग के लिए जाना चाहते थे। Fishing for salmon on the Columbia at Bumping Lake at the in the Cascades, और वो कास्केड्स में जो बम्पिंग लेक थी वहाँ पर वो कोलंबिया में वो सैल्मन फिशिंग के लिए जाना चाहते थे। वेर एवर आई वेंट, अब यहाँ पर राइटर बता रहे हैं कि जब कभी वो जाते थे the haunting fear of the water followed me, तो वो जो डर था, जो उन्हें हॉन्ट करता था, जो डराता था, वो फिर से उनके उनको फॉलो करता था। मतलब वो जब भी कभी उनकी इच्छा होती थी कि किसी लेक में जाएँ या किसी रिवर में वो स्विमिंग स्विमिंग करने के लिए जाएँ या फिशिंग करने के लिए जाएँ, तो क्या होता था, वो डर उन्हें फिर से लगने लगता था। It ruined my fishing trips, और इस डर की वजह से उनकी जो फिशिंग ट्रिप्स थी, deprived me of the joy of canoeing, boating and swimming, यानी इस डर की वजह से क्या होता था, उनकी जो फिशिंग ट्रिप्स थी वो रुइंड हो जाती थी, डिस्ट्रॉय हो जाती थी, और जो ऐसे कैनोइंग करना है, बोटिंग करना है या स्विमिंग करना है, वो भी उसका भी उन्हें वो एंजॉय नहीं कर पाते थे, यानी वो भी जो डर है उन्हें दूर कर देता था, उन्हें इन खुशियों से दूर कर देता था। यानी उस डर की वजह से वो कभी कैनोइंग, बोटिंग या स्विमिंग को एंजॉय नहीं कर पाते थे। I hope you will understand children. I used every way I knew to overcome this fear. अब यहाँ पर राइटर बता रहे हैं कि उन्होंने बहुत कोशिश की। क्या कोशिश की? कि किसी तरह से वो अपने डर पर काबू पाएँ। But it held me firmly in its grip, लेकिन इस डर ने उन्हें अपनी ग्रिप में बहुत मजबूती से जकड़ रखा था। Finally one October I decided to get an instructor and learn to swim. अब बता रहे हैं राइटर कि फर्स्ट अक्टूबर को उन्होंने ये डिसाइड किया कि वो एक इंस्ट्रक्टर से स्विमिंग करना सीखेंगे। I went to a pool and practice five days a week and hour each day.
और इस तरह से वो वीक में फाइव डेज़ प्रैक्टिस करते थे और वन आवर डेली करते थे। The instructor put a belt around me. अब इंस्ट्रक्टर ने क्या किया कि एक बेल्ट उनके, उन्हें, उनके चारों तरफ एक बेल्ट बाँध दी। A rope attached to the belt went through a pulley that ran on an overhead cable. फिर उन्होंने क्या किया कि एक केबल के थ्रू उन्होंने एक रस्सी जो है वो एक पुली के थ्रू उन्होंने उनके जो राइटर थे विलियम डगलस, उनके बेल्ट के चारों बेल्ट से अटैच कर दी और उसका दूसरा सिरा उन्होंने क्या किया, he held on to the end of the rope means, और दूसरा सिरा उन्होंने खुद पकड़ लिया रस्सी का। मीन्स रस्सी का एक सिरा तो उन्होंने विलियम डगलस की बेल्ट में बाँध दिया और दूसरा सिरा पुली से होते हुए उन्होंने दूसरा सिरा अपने हाथ में पकड़ लिया। And we went back and forth, back and forth across the pool. और इस तरह से क्या होता था कि वो पुल में आगे पीछे आगे पीछे इस तरह से वो स्विमिंग करते थे। Hour after hour, day after day, week after week, इस तरह से घंटों फिर दिनों फिर वीक इस तरह से गुजरने लगे और वो स्विमिंग सीखते गए। On each trip across the pool a bit of the panic seized me. लेकिन जब भी वो पुल पर जाते थे स्विमिंग करने के लिए, डर तब भी उन्हें लगता था। Each time the instructor relaxed his hold on the rope and I went under, some of the old terror returned and my legs froze. Means, और हर बार क्या होता था, इंस्ट्रक्टर फिर क्या करता था कि जो रस्सी को ढीली छोड़ देता था, जिसकी वजह से कि वो थोड़ा सा खुद भी इंडिपेंडेंटली स्विमिंग करना सीखें। लेकिन जब भी वो वाटर के अंदर जाते थे तो क्या होता था, फिर से वही डर उन्हें लगता था और उनकी लेग्स क्या हो जाती थी, फ्रोज हो जाती थी, ऐसा लगता था जम गई हो उनकी legs. It was three months before the tension began to slack. और इस बात को करीब तीन महीने हो गए और फिर उनकी जो टेंशन थी, जो उनका डर था, वो धीरे धीरे कम होने लगा। Then he taught me to put my face under water and exhale and to raise my nose and inhale. फिर उन्होंने, इंस्ट्रक्टर ने विलियम डगलस को सिखाया, राइटर को सिखाया किस तरह से उन्हें फेस जो है वो अंडर वाटर करना है और एक्सहेल करना है, यानी कि जब वो पानी के अंदर होंगे तो उन्हें सांस बाहर छोड़नी है और जब वो पानी के बाहर होंगे तो उन्हें सांस लेनी है। And raise my nose and inhale. I repeated the exercise hundreds of times. और इस तरह से वो बताते हैं कि उन्होंने ये एक्सरसाइज हंड्रेड्स टाइम्स रिपीट की कि जब वो पानी के बाहर हो तो उन्हें क्या करना है, इनहेल करना है, तब वो सांस लेनी है उनको, और जब पानी के अंदर हो तब उन्हें क्या करना है, एक्सहेल करना है, यानी कि सांस छोड़नी है। Bit by bit I shed part of the panic. और बिट बाय बिट यानी कि पीसेस में, पार्ट्स में, धीरे धीरे वो डर जो है उनका थोड़ा थोड़ा दूर होता गया। That seized me when my head went under water. और इस तरह से जब उनका सिर जो है वो वाटर के अंदर होता था और डर जो पकड़ लेता था उनको, जो डर लगता था उनको, वह धीरे धीरे दूर होना स्टार्ट हुआ।
Next he held me at the side of the pool and had me kick with my legs. अब नेक्स्ट पार्ट जो इंस्ट्रक्टर ने उनको जो सिखाया था वो ये सिखाया था कि पुल के साइड में खड़े होके वो वाटर में अपनी लेग्स हुए वो किक करें। For weeks I did just that और कई वीक्स तक उन्होंने ये एक्सरसाइज की। At first my legs refuse to work पहले तो उनकी लेग्स ने बिल्कुल भी मना कर दिया, मना कर दिया मीन्स उनकी लेग्स जो है वो एकदम से जम जाती थी, अनेबल टू मूव हो जाती थी। बट दे ग्रेजुअली रिलैक्स्ड, लेकिन धीरे धीरे वो रिलैक्स्ड हुई, उनकी लेग्स जो है रिलैक्स हुई। And finally I could command them, और फाइनली उनकी लेग्स उनका कहना मानने लगी, मीन्स लेग्स जो है वो वाटर में मूव होने लगी और जो जैसे वो एक्सरसाइज करनी थी उनको कि वाटर में किक मारनी थी तो वो किक मारने लगी। Thus piece by piece he built a swimmer, और इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके वो स्विमर बन गए। And when he perfected each piece he put them together into an integrated whole. यहाँ पर राइटर बताना चाह रहे हैं इस तरह से हर तरह से, यानी फर्स्ट टाइम क्या हुआ कि वो इंस्ट्रक्टर ने उनकी बेल्ट से रस्सी बांधी और उन्हें स्विमिंग करना धीरे धीरे सिखाया। उसके बाद उन्हें सिखाया कि भाई उन्हें क्या करना है, जब सांस लेनी है तो उन्हें क्या करना है, वाटर के बाहर आना है, और जब सांस छोड़नी है तो वाटर के अंदर, यानी जब सांस छोड़नी है तो वाटर के अंदर रहेंगे और जब सांस लेनी है तो वाटर के बाहर करेंगे। इस तरह से ये एक्सरसाइज उन्होंने की। फिर उन्होंने उन्होंने थर्ड एक्सरसाइज क्या की कि वाटर में ही उन्हें लेग्स उन्हें कैसे किक करनी है वो उन्होंने सीखा। इस तरह से पीस बाय पीस, यानी हर पार्ट को करते हुए वो एक परफेक्ट स्विमर बन गए। In April he said, now you can swim, dive off and swim the length of the pool, crawl stroke. और जब अप्रैल का मंथ आ गया, उन्होंने उन्होंने अक्टूबर से स्टार्ट की थी और अप्रैल का मंथ आ गया सीखते सीखते, और इस तरह से उनके इंस्ट्रक्टर ने कहा कि अब तुम खुद स्विम करो, डाइव ऑफ करो, स्विम करो और जो पुल की पूरी लेंथ है उसमें स्विम करके आओ। और किस तरह से करके आओ, क्रॉल स्ट्रोक में करके आओ। ये एक पार्ट होता है स्विमिंग का। I did, writer बोलते हैं हाँ मैंने किया। The instructor was finished, instructor finished हो गया मतलब इंस्ट्रक्टर का काम फिनिश हो गया। उन्होंने जितना सिखाना था उन्होंने मुझे सब सिखा दिया। But I was not finished, लेकिन मैं फिनिश नहीं हुआ था, मेरी अभी प्रैक्टिस चालू थी। I still wondered if I would be terror stricken when I was alone in the pool. यानी कि अभी भी जब मुझे लगता था कि अगर मैं पुल में अकेला हूँगा तो मुझे फिर से डर पकड़ लेगा, फिर से मुझे यही सब लगता था। I tried it, I swam the length up and down. मैंने कोशिश की स्विमिंग करने की अप एंड डाउन लेंथ में। Tiny vestiges of the old terror would return. Tiny vestiges means छोटे छोटे पार्ट्स में जो टेरर था वो फिर से वापस उन्हें आता रहा।
But now I could frown and say to that terror trying to scare me, ah, well, here's to you, look, and off I would go for another length of the pool. Means और जैसे डर उन्हें लगता तो वो क्या करते, अब वो डर को बोलते थे कि डर तो मुझे डराने की कोशिश कर रहा है मुझे, और इस तरह से जो है वो पुल के दूसरे पार्ट में वो स्विमिंग करने चले जाते हैं। This went on until July, और ये उनकी जो प्रोसेस थी वो जुलाई तक चली। But I was still not satisfied, लेकिन अभी भी वो यही बात कह रहे थे कि वो सेटिस्फाई नहीं थे, यानी अपनी स्विमिंग से वो सेटिस्फाई नहीं थे। I was not sure that all the terror had left, यानी कि वो इस बात में श्योर नहीं थे कि उन वो जो डर है वो कम्प्लीटली डर उनसे चला गया है। So I went to Lake Wentworth in New Hampshire. अब यहाँ पर राइटर बता रहे हैं कि वो लेक में गए जिसका नेम था वेंटवर्थ और जो न्यू हैम्पशायर में लोकेटेड थी। वहाँ पर उन्होंने dived off a dock at Tigris at Triggs Island and swam two miles across the lake to Stamp Act Island and swam two miles across to lake to Stamp Act Island. Means अब राइटर यहाँ बताते हैं कि किस तरह से उन्होंने, मतलब वो ये कह रहे हैं कि अभी वो सेटिस्फाइड नहीं थे, इसीलिए उन्होंने खुद को टेस्ट लेने की कोशिश की। उन्होंने जो एक लेक थी जिसका नेम था वेंटवर्थ, जो कि न्यू हैम्पशायर में लोकेटेड थी, वहाँ पर उन्होंने डाइव ऑफ करना स्टार्ट किया। कहाँ से? ट्रिक्स आइलैंड से उन्होंने जंप किया and swam two miles across the lake to Stamp Act Island. और वो टू किलोमीटर स्विमिंग करते हुए गए। कहाँ तक गए? कहाँ तक गए वो? स्टैम्प एक्ट आइलैंड तक। आई स्वैम द क्रॉल. अब वो बता रहे हैं स्विमिंग उन्होंने कैसे की, क्रॉल करते हुए, breast stroke, side stroke and back stroke. Means इस तरह से उन्होंने जो स्विमिंग के पार्ट्स होते हैं, जब स्विमिंग सिखाई जाती है तो आपने देखा वो जो स्विमर हैं वो इस तरह से करते हैं, तो इस तरह से वो स्विमिंग करते हुए गए। Only once did the terror return, केवल जो इस बीच में जो टेरर था केवल एक ही बार लौटा। When I was in the middle of the lake, जब वो लेक के मिडिल में थे। I put my face under and saw nothing but bottomless water. जब उन्होंने अपना फेस वाटर के अंदर किया और देखा कि वो जो रिवर है, जो पानी है लेक का, वो एकदम बॉटमलेस है, कहीं भी बॉटम नहीं दिखाई दे रहा, तो उन्हें थोड़ा सा उस टाइम डर लगा। The old sensation return in miniature, miniature means small size.
सेंसेशन यानी कि वही फियर वो पुराना उनका डर जो है वो स्मॉल साइज़ में होकर लौटा मतलब थोड़ा सा उन्हें फिर से डर लगा। I laughed and said तो राइटर यहाँ बोलते हैं कि वो हंसे और बोलते हैं well Mister Terror what do you think you can do to me it fled and I swam on वो एकदम से हंसे और बोले कि मिस्टर टेरर अब तुम क्या सोचते हो? तुम मेरे साथ क्या कर सकते हो? इस तरह से वो डर उनका भाग गया फ्लेड इन रैन अवे और वो स्विमिंग करने लगे। Yet I had residual doubts हालाँकि अभी भी उन्हें थोड़ा सा डाउट था, उनके डाउट जो एकदम से कम्प्लीटली क्लियर नहीं हुए था। At my first opportunity I hurried west went up the Titan to Conrad Meadows up the Cordon Conrad Creek trail to Meaday Glacier and camped in the high meadow by the side of Warm Lake. यहाँ पर वो बता रहे हैं कि जो फ़र्स्ट अपॉर्चुनिटी थी, जो उन्होंने अपना खुद का टेस्ट लिया, वो कैसे लिया? कि वेस्ट वेस्ट डायरेक्शन में वो स्विमिंग मतलब गए वो वेस्ट डायरेक्शन में गए और वहाँ पर वो टाइटन जो कि कॉर्नार्ड मिडोज में लोकेटेड है, वहाँ पर गए। वहाँ से फिर वो कहाँ गए? कॉर्नार्ड क्रीक ट्रेल की तरफ़ गए और वहाँ से फिर मीडे ग्लेशियर की तरफ़। And camped in the high meadow by the side of Warm Lake. Warm Lake की साइड में जो हाई मीडो है, वहाँ पर उन्होंने कैंपिंग की, वहाँ पर कैंप लगाया। The next morning I stripped dived into the lake. अब नेक्स्ट मॉर्निंग उन्होंने अपनी ड्रेसेस उतारी और स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहना और लेक में डाइव किया। And swam across to the other shore and back. और वो फिर लेक के दूसरे किनारे तक गए, फिर वापस आए। Just as Doug Corcoran used to do, यानी कि जो डग कॉर्पोरन जो एक फेमस स्विमर थे, जैसा वो करते थे सेम वैसे ही उन्होंने किया। I shouted with joy, वो एकदम खुशी से चिल्लाए। And Gilbert Peak return the echo. वहाँ पर एक गिलबर्ट पीक थी जिसकी वजह से जो वो एकदम चिल्लाए तो उसकी चिल्लाने की गूंज जो है वापस लौटी। वहाँ पर जो एकदम से उनकी चीख जो है, जो खुश होकर जो चिल्ला रहे थे एकदम से वो उनकी गूंजने लगी। I had conquered my fear of water, और इस तरह से उन्होंने अपना जो उनका फियर था वाटर से जो डर, डर लगता था उस पर उन्होंने काबू पा लिया। The experience had a deep, यहाँ पर राइटर बता रहे हैं कि एक ऐसा एक्सपीरियंस जो कि जिस तरह से उन्हें डर लगता था पानी से, फिर उन्होंने उस पर काबू पा लिया, ये उनके लिए बहुत ज़्यादा मीनिंगफुल था, बहुत ज़्यादा मीनिंग रखता था। As only those who have known start terror and conquered it can appreciate. और ये बात केवल वही समझ सकते हैं जिनको किसी बात से बहुत ज़्यादा डर लगा होगा, फिर बाद में उन्होंने उस पर काबू पाया होगा या उस पर विजय प्राप्त की होगी, तो वही इसको अप्रिसिएट कर सकते हैं। In death there is peace. अब राइटर यहाँ पे बहुत अच्छी बात बताते हैं कि डेथ में पीस है।
अगर हम मर जाते हैं तो सब तरफ़ शांति है। मतलब हमें ना कोई टेंशन होती है, ना कोई एफर्ट करना है, ना ही कोई डर लगता है। There is terror only in the fear of death डर कहाँ है? केवल मरने से डरने में डर है। मीन्स जब तक हमें मौत नहीं आती तो हम, जो हम डरते हैं कि हम कहीं हम मर ना जाएँ, वही डर है। लेकिन जब मौत आ जाती है तो सब कुछ एकदम शांत हो जाता है। As Roosevelt knew when he said all we have to fear is fear itself Roosevelt यानी कि जो फॉर्मर प्रेसिडेंट थे अमेरिका के, वो इस बात को जानते थे और बोल, उन्होंने एक बार कहा, क्या कहा कि हमें डर किससे लगता है? खुद डर से ही लगता है। मीन्स जब तक हमारे अंदर डर है तो हमें से डर लगता है। जब हमारा डर निकल जाता है तो एकदम से सब शांत हो जाता है। Because I had experienced both the sensation of dying and the terror that fear of it can produce, the will to live somehow grew in intensity. यहाँ पर राइटर बता रहे हैं क्योंकि उन्होंने एक्सपीरियंस किया हुआ था इस चीज़ का कि स्विमिंग पूल में जिस तरह से वो डूब रहे थे, जो मरने की जो सेंसेशन उनके अंदर हो रही थी कि अब वो मरने वाले हैं, और जो डर था कि भाई किस तरह से वो बाहर आ पाएँगे, वो दोनों ही चीज़ें का उन्होंने एक्सपीरियंस किया हुआ था। और फिर उनके अंदर जो विल आई थी ज़िंदा होने की, जीवित रहने की, ज़िंदगी को जीने की, वो और ज़्यादा बढ़ गई। मीन्स फिर उन्हें समझ में आ गया कि भाई लाइफ कितनी इंपॉर्टेंट है। At least at last I felt released. Means अब राइटर यहाँ बताते हैं कि एट लास्ट उन्होंने एकदम से रिलैक्स फील किया। Free to walk the trails and climb the peaks and to brush aside fear. Means चाहे वो ट्रेल्स पर चलने वाली बात हो, वॉक करने वाली बात हो, चाहे पीक्स पर चढ़ने वाली बात हो, चाहे पर कहीं भी स्विमिंग करने वाली बात हो, चाहे वो रिवर हो, चाहे लेक हो, चाहे स्विमिंग पूल हो, हर जगह वो एकदम से रिलैक्स फील हो गए और उन्होंने डर को एकदम से अलग कर दिया। मीन्स अब वो बिल्कुल भी नहीं डरते थे, उन्होंने अपने डर पर काबू पा लिया था। Now children, this is the story of Deep Water and I hope you understood. Thank you.